नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको रिंग थ्योरी की प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। आज हम बात करेंगे integral domain के बारे में, इसकी डेफिनेशन देखेंगे और कुछ एग्जाम्पल करेंगे। तो पहले डेफिनेशन देख लेते हैं। डेफिनेशन हमारी किस तरह से, a non trivial C R U, C R U हमारा क्या है, commutative ring with unity, is defined as integral domain if whenever A dot B is equals to zero, ये इंप्लाई करेगा या तो ए जीरो हो या तो बी जीरो हो, यानी अगर ए और बी जो है वो नॉन ज़ीरो हैं तो ये इंप्लाई करेगा ए डॉट बी भी जो नॉन ज़ीरो हो। और ये हमारी डेफिनेशन क्या है, ये हमारी डेफिनेशन है ज़ीरो डिवाइज़र की। तो इसको हम डायरेक्टली लिख सकते हैं, a non trivial C R U with no zero divisor is called integral domain. यहाँ पे एग्जांपल देख लेते हैं। जेड एम के बारे में जो है हमने बात की थी, तो उसमें हमने क्या बताया था कि जेड एम के जो एलिमेंट्स हैं वो या तो यूनिट्स होते हैं या तो ज़ीरो डिवाइज़र होते हैं। जब हमने ज़ीरो डिवाइज़र पढ़ा था तो वहाँ पर हमने निकाला भी था कि इसमें यूनिट्स कितने होते हैं हमारे, फाई एम, और ज़ीरो डिवाइजर्स कितने होंगे, M minus phi M minus one. अब integral domain में ये जो है वो हमारा integral domain कब होगा, जब integral domain की डेफिनेशन क्या कहता है कि no zero divisor, zero divisor नहीं होना चाहिए, यानी ये जो है वो किसके इक्वल हो जाए, ज़ीरो के इक्वल हो जाए, यानी कि फाई एम जो है वो हमारा किसके इक्वल आ जाए, एम माइनस वन के इक्वल आ जाए। और ये हमारा आयलर फंक्शन है, तो ये हमारा इसके इक्वल कब आता है, जब एम क्या हो, प्राइम हो। फाई पी जो है वो हमारा होता है पी माइनस वन। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये हमारा जो रिंग है ये integral domain होगा अगर एम हमारा प्राइम नंबर हो, यानी पी हो। इसके अलावा ये हमारा integral domain नहीं हो सकता। यहाँ पे एग्जांपल देख लेते हैं, जेड सिक्स, और यहाँ पे हमने addition modulo six, multiplication modulo six. Z six में हमारे किस तरह के एलिमेंट हैं, इस तरह के एलिमेंट हैं। अब यहाँ पे देखो टू और थ्री हमने दो एलिमेंट लिए, तो टू इंटू थ्री क्या हो गया, सिक्स आ गया, और रिमाइंडर क्या बचेगा, ज़ीरो, जबकि हमारा ना तो टू ज़ीरो है और ना ही थ्री ज़ीरो है। तो Z six is not integral domain. और यहाँ पे हम देख सकते हैं कि ये सिक्स जो है वो हमारा प्राइम नंबर नहीं है। ठीक है, एग्जाम्पल सेकंड देख लेते हैं। ये हमारा किस तरह से जेड एम प्लस डॉट, यहाँ पे ये हमारा मल्टी एडिशन मॉडुलो और ये मल्टीप्लिकेशन मॉडुलो। जेड फाइव में हमारे किस तरह के एलिमेंट होंगे, इस तरह के एलिमेंट होंगे zero one two three four. और यहाँ पे अगर हम वन के लिए देखें, one belongs to Z five, one dot one क्या आ जाएगा वन, वन डॉट टू क्या आ जाएगा two, one dot three three, one dot four four आ गया।
यहाँ पर वन भी हमारा ज़ीरो के इक्वल नहीं है, वन टू थ्री फोर ये भी ज़ीरो के इक्वल नहीं है, तो इनका मल्टीप्लिकेशन भी ज़ीरो के इक्वल नहीं आया। ठीक है, अगर हम टू के लिए देखें तो यहाँ पे टू इंटू थ्री सिक्स जो कि वन आ गया, two into four is equals to three आ गया। सिमिलरली थ्री के लिए देखें तो थ्री इंटू फोर क्या आ गया, टू आ गया। और फोर के लिए यहाँ पे सारी कंडीशन हम देख चुके हैं, जैसे फोर इंटू वन ये भी हमारा ज़ीरो के इक्वल नहीं आया, फोर इंटू टू ये भी हमारा ज़ीरो के इक्वल नहीं आया, फोर इंटू थ्री ये भी हमारा ज़ीरो के इक्वल नहीं आया। तो हमने यहाँ पे जितनी पॉसिबिलिटी थी सारी देख ली। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि अगर हमने एलिमेंट्स जो है वो नॉन ज़ीरो लिए तो उनका मल्टीप्लिकेशन भी नॉन ज़ीरो आया। तो ये इम्प्लाई करेगा Z five addition modulo multiplication modulo five is an integral domain. तो ये हमारा integral domain बन जाएगा। और यहाँ पे ये रिजल्ट लिख सकते हैं, Z M plus dot is integral domain if and only if M is prime, जो कि हम यहाँ पे प्रूव कर चुके हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में।